Hello friends, welcome to Pradeep Samele classes. तो इस क्लास में मैं बताने वाला हूँ cube of any two digit number from 11 to 99। 11 से लेके 99 तक के किसी भी two digit number का घन कैसे निकालें ये हम सीखने वाले हैं। और जैसा कि आप सभी जानते होंगे, वन से लेके टेन तक के क्यूब आप सभी को पता होंगे, एक से लेके दस तक के घन आप सभी लोग जानते होंगे, और अगर नहीं जानते हैं तो इनको ज़रूर अच्छे से प्रैक्टिस कर लें क्योंकि ये कैलकुलेशन में आपको काफ़ी हेल्पफुल होंगे। चलिए तो अब क्लास स्टार्ट करते हैं। तो cube of two digit number निकालने के लिए, इसको और स्पीड देने के लिए, इसको superfast बनाने के लिए इसको चार कैटेगरी में बांटा गया है। एक तो है टाइप वन। टाइप वन में वो नंबर्स आते हैं जो कि वन से स्टार्ट होते हैं, ठीक है। टाइप वन में वो नंबर आते हैं जो कि वन से स्टार्ट होते हैं। टाइप टू में वो नंबर आते हैं जो कि वन पे एंड होते हैं, ठीक है। और टाइप थ्री में वो नंबर आते हैं जो रिपीटेड डिजिट्स हैं, जैसे यहाँ पे देख रहे हैं आप two two six six five five, इस तरह से रिपीटेड डिजिट्स हैं। और बाकी के जो बच जाते हैं वो सब टाइप फोर में आते हैं, ठीक है। तो अब चलिए करते हैं शुरुआत हम टाइप वन की। तो देखिए टाइप वन को कैसे करेंगे हम। टाइप वन का कोई भी एक एग्जांपल ले लेते हैं। इसमें 11 से लेके और 19 तक के सारे नंबर आते हैं। इनमें से कोई भी एक एग्जांपल लेते हैं, 12 का क्यूब निकालते हैं। तो 12 का क्यूब निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ पे चार प्लेसेस बना लेंगे। इस तरह से चार प्लेसेस बनाएंगे और इसका जो डायरेक्शन होगा वो लेफ्ट से राइट की तरफ होगा, ठीक है। अब हमें कैसे करना है, लेफ्ट से राइट की तरफ, मतलब पहले वन है तो वन को हमने यहाँ उतार लिया, यहाँ पे कॉपी कर लेना है, वन को ऐसे कॉपी कर लिया। अब हमें यहाँ पे टू लिखना है, उसके बाद तो टू को यहाँ पे टू को कॉपी कर लिया। अब हमें क्या करना है, टू का स्क्वायर करना है, यानी टू का वर्क करना है। तो टू का स्क्वायर होता है फोर, तो हमने यहाँ पे लिख दिया फोर। अब हमें टू का टू का क्यूब करना है, तो टू का क्यूब होता है एट, तो हमने यहाँ लिख दिया एट, ठीक है। तो इस तरह से हमने लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, इसका फर्स्ट प्लेस और लास्ट प्लेस, यानी फर्स्ट और लास्ट वाले को हम छोड़ देंगे और इसके सेकंड और थर्ड प्लेस पे हम क्या करेंगे कि इनका डबल कर देंगे, मतलब टू का डबल यहाँ पे कर देंगे फोर और यहाँ पे फोर का डबल यहाँ पे कर देंगे एट, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी, बिल्कुल सिंपल है। अब क्या करेंगे, इनको टोटल करेंगे, तो इनको टोटल करेंगे तो यहाँ पे देखिए एट का एट हमने जो का त्यों लिख लिया। अब एट प्लस फोर ट्वेल्व होता है, तो इसमें एक प्लेस पे एक ही डिजिट अलाउड है, एक प्लेस पे एक ही डिजिट अलाउड है। और यहाँ पे टोटल कितना आ रहा है हमारा, ट्वेल्व आ रहा है, तो ट्वेल्व में टू यहाँ लिखेंगे और वन हम कैरी ओवर कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो इसको कैरी ओवर कर देंगे तो अब जोड़ेंगे तो one plus two three, three plus four seven, तो ये आ गया सेवन यहाँ पे, और वन का ये वन आ गया, यानी हमारा ट्वेल्व का क्यूब हो गया one thousand seven hundred twenty eight. बिल्कुल आसान है। इसी तरह का एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। ये फिफ्टीन का क्यूब हम निकाल के देखते हैं। फिफ्टीन का क्यूब निकालने के लिए सबसे पहले हम चार प्लेसेस यहाँ पे रख देते हैं, चार प्लेसेस पर रखेंगे ये अंकों को, और इसको कैसे लेफ्ट टू राइट ही करना है। तो पहले हम वन को यहाँ पे कॉपी कर लेंगे, तो वन को हमने यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। उसके बाद में हम फाइव लिखेंगे तो फाइव को हम यहाँ लिख लेते हैं, और उसके बाद में हमें क्या करना है, फाइव का स्क्वायर करना है। तो फाइव का स्क्वायर क्या होता है, ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव लिख देंगे। अब हमें फाइव का क्यूब लाना है, तो फाइव का क्यूब हम लिखेंगे यहाँ पे वन ट्वेंटी फाइव।
अब हमें क्या करना है, इस वाले प्लेस को फर्स्ट और लास्ट प्लेस को छोड़ देना है। सेकंड और थर्ड पे हमें क्या करना है कि इनका डबल करना है, मतलब फाइव का डबल यहाँ पे लिखेंगे टेन, ट्वेंटी फाइव का डबल यहाँ पे लिखेंगे फिफ्टी। अब इन सबको ऐड कर देना है, तो इनको ऐड करेंगे तो देखिए अब यहाँ पे 125 है, तो यहाँ पे समझिए बात को कि 125 है, यहाँ पे एक, एक प्लेस पे एक ही डिजिट अलाउड है, तो यहाँ पे सिर्फ हम 5 लिख सकते हैं। अब बाकी का जो ये 12 बचा है, इस 12 को हम क्या करेंगे, यहाँ पे कैरी ओवर कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे कैरी ओवर कर दिया तो 25 प्लस 12 कितना हो गया, 37, और 37 प्लस 50 87 हो गया। 87 में से सिर्फ हम एक ही डिजिट यहाँ पे लिख सकते हैं, तो यहाँ पे सेवन लिख देंगे और एट हमारा कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, ये कैरी ओवर में चला जाएगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे eight plus five thirteen, thirteen plus ten, thirteen plus ten twenty three, तो ट्वेंटी थ्री का हम यहाँ पे थ्री लिखेंगे और टू यहाँ पे कैरी ओवर में चला जाएगा, टू प्लस वन थ्री हो गया। तो इस तरह से इसका फिफ्टीन का क्यूब बन गया थ्री थ्री सेवन फाइव। तो है ना मजेदार, बिल्कुल आसानी से अपन करते जा रहे हैं। टाइप वन के आपने एग्जाम्पल देख लिए, बाकी के जो बचे हैं उनकी आप प्रैक्टिस करिएगा। अब टाइप टू देखते हैं। तो टाइप टू में देखिए 11, 21 ये सारे नंबर्स आते हैं टाइप टू में, क्योंकि ये जो है वन से एंड हो रहे हैं, 11, 21, 31, 41, 51, 61, 71, 81 और 91। हालांकि 11 पहले वाले पार्ट में भी आता है, तो इसको 11 को तो आप दोनों इसी इससे या पहले वाले उससे दोनों से ही कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम कोई भी एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो हम एग्जाम्पल के तौर पे ले रहे हैं यहाँ पे 31 का क्यूब। 31 का क्यूब लेने के लिए क्या करेंगे कि सबसे पहले तो हम चार प्लेसेस इस तरह से बना लेंगे। अब हम क्या करेंगे, देखिए वहां पे स्टार्ट हो रहा था वन से, यहाँ पे एंड हो रहा है, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम राइट से लेफ्ट चलेंगे, उल्टा चलेंगे, यानी राइट से लेफ्ट मतलब इधर से। तो हम सबसे पहले यहाँ पे क्या करेंगे, इसको हम राइट से लेफ्ट चलेंगे, यानी वन को यहाँ लिखेंगे, राइट से लेफ्ट चलेंगे मतलब इस तरह से लिखेंगे। तो वन को यहाँ पे हमने लिख लिया, उसके बाद थ्री हम यहाँ पे थ्री लिखेंगे, फिर हम थ्री का स्क्वायर करेंगे, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, और फिर थ्री का क्यूब करेंगे तो थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन होता है। अब हमें फर्स्ट और लास्ट को छोड़ देना है और सेकंड और थर्ड को हमें यहाँ पे डबल करना है। तो नाइन का डबल होता है एटीन और थ्री का डबल होता है सिक्स, तो इस तरह से लिख लेंगे। उसके बाद हमें टोटल करना है, तो टोटल कर लेते हैं। तो ये देखिए वन आ गया यहाँ पे, तो यहाँ पे वन लिख लिया, सिक्स प्लस थ्री नाइन आ गया, तो यहाँ पे नाइन लिख दिया हमने। उसके बाद में अब देखिए 18 प्लस नाइन ट्वेंटी सेवन हुआ, तो 27 का 7 यहाँ लिखेंगे और 2 कैरी ओवर में ले जाएंगे, क्योंकि इसमें एक प्लेस पे एक ही डिजिट अलाउड है। और 27 प्लस टू ट्वेंटी नाइन, यहाँ पे जो भी बचता है वो सारी के सारा नंबर हम यहाँ पे लिख देंगे, तो ये 29 हो गया। तो इस तरह से आपने देखा 31 का क्यूब बिल्कुल आसानी से निकल के आ गया। कितना आया, twenty nine thousand seven hundred ninety one. ठीक है, अब एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं इसी तरह का, तो इसी का एक एग्जाम्पल लेते हैं, 71 का क्यूब निकालते हैं। 71 का क्यूब निकालने के लिए सबसे पहले चार प्लेसेस बनाते हैं। उसके बाद में यहाँ पे कैसे लेना है हमें, वही राइट to लेफ्ट लेना है। राइट to लेफ्ट का मतलब पहले यहाँ पे वन लिखेंगे, ये वन, फिर उसके बाद सेवन लिखेंगे, यहाँ पे सेवन लिख दिया, फिर सेवन का स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा फोर्टी नाइन, और फिर सेवन का क्यूब करेंगे तो आ जाएगा थ्री फोर्टी थ्री। ठीक है, तो इस तरह से हमने लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट और लास्ट प्लेस को छोड़ देंगे, सेकंड और थर्ड प्लेस पे इनके डबल करेंगे। तो सेकंड और थर्ड प्लेस पे डबल कर लेते हैं तो 49 का डबल हो जाएगा कितना, 98। तो यहाँ पे 98 आ गया और 7 का डबल आ गया 14। अब हमें इनको प्लस करना है तो प्लस करेंगे तो ये 1 का 1 आ गया और 14 प्लस 7 कितना हुआ 21। तो 21 का हम सिर्फ यहाँ पे 1 लिखेंगे, 2 यहाँ पे कैरी ओवर में ले जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे ध्यान से देखें कि 98 और 2 कितना हो गया 100 और प्लस 49 149 हो गया। तो 149 का सिर्फ 9 यहाँ लेंगे और 14 को हम यहाँ पे कैरी ओवर में ले लेंगे। अब कैरी ओवर में ले लिया तो अब इनको जोड़ लेते हैं, 4 प्लस 3 7 आ गया यहाँ पे तो 7 लिख लेते हैं, फिर 4 प्लस 1 5 आ गया तो यहाँ पे 5 लिख लेते हैं और फिर 3 का 3 आ गया तो 3 लिख लेते हैं। तो इस तरह से आपने देखा कि 71 का क्यूब जो है वो 357911, तीन लाख सत्तावन हज़ार नौ सौ ग्यारह। तो इस तरह से आपने देखा कितनी जल्दी कितनी आसानी से आ जा रहा है। तो ये दो टाइप्स हो गए। अब हम तीसरा टाइप का तीसरा टाइप का वो ऐसे नंबर्स आते हैं जिसमें कि डिजिट्स जो है रिपीट होती हैं। जैसे अब यहाँ पे हम देख पा रहे हैं one one two two three three four four five five six six seven seven eight eight nine nine. तो इस तरह के नंबर्स इसमें आते हैं। तो इनमें से कोई भी एक नंबर हम ले लेते हैं। तो यहाँ पे हमने नंबर ले लिया ट्वेंटी टू। तो इसमें क्या करते हैं, इसमें भी देखिए चार प्लेसेस इसमें भी बनाएंगे, लेकिन इस trick में क्या करते हैं, जब नंबर्स रिपीट हो रहे होते हैं तो हम क्या करते हैं कि जो नंबर रिपीट हो रहा है उसी का हमें क्यूब रखना है। तो देखिए टू रिपीट हो रहा है तो टू का क्यूब हम यहाँ पे रख देंगे। क्या करेंगे, टू का क्यूब रख देंगे। तो टू का क्यूब क्या होता है, एट। ठीक है, तो इसको तीनों प्लेसेस पे हमें टू का ही क्यूब रखना है, तो एट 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 एट, ठीक है, इस तरह से। तो जब कोई नंबर रिपीट हो रहा है तो उसको इस तरह से करते हैं तो ज़्यादा आसानी से हो जाएगा। तो टू का हमने क्या किया, क्यूब कर दिया एट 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 एट। अब हमें क्या करना है, फर्स्ट और लास्ट को छोड़ देना है और सेकंड और थर्ड का डबल करना है। तो यहाँ पे एट का डबल सिक्सटीन होगा और यहाँ पे भी एट का डबल सिक्सटीन होगा। अब हम इनको ऐड करेंगे तो यहाँ पे एट आ जाएगा और यहाँ पे 16 प्लस एट कितना हुआ 24, 24 में से 4 ही लेंगे, 2 को कैरी ओवर में ले जाएंगे और 16 और प्लस एट ट्वेंटी फोर और प्लस टू ट्वेंटी सिक्स हो गया। तो 26 का 6 यहाँ लिखेंगे, 2 यहाँ पे कैरी ओवर में ले जाएंगे तो 8 प्लस टू कितना हो गया 10। तो यहाँ पे कितना आ गया ये 22 का क्यूब हमने निकाला और 22 का क्यूब आ गया 10648, दस हज़ार छः सौ अड़तालीस। तो इस तरह से निकल आया है। अभी देखिए एक एग्जाम्पल टाइप थ्री का हम और ले लेते हैं। सो टाइप थ्री में एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम 44। ठीक है, 44 यहाँ पे क्या करेंगे हम, वैसे ही चार प्लेसेस बनाएंगे और 4 का क्या करना है हमें क्यूब लिखते जाना है। तो 4 का क्यूब कितना होता है, four four the sixteen, sixteen four the sixty four. तो सिक्सटी फोर फोर का क्यूब होता है, तो sixty four sixty four sixty four sixty four ऐसे हम चारों प्लेसेस पे लिख लेंगे। अब हमें क्या करना है, फर्स्ट और लास्ट को छोड़ देना है और सेकंड और थर्ड में डबल करना है। तो 64 का डबल कितना होगा 128, तो 128 और यहाँ पे भी 128 इस तरह से आ जाएगा। ठीक है, अब हमें क्या करना है, इनको ऐड करना है। तो इनको ऐड करेंगे तो देखिए यहाँ पे तो 4 का 4 ही आ जाएगा और यहाँ पे सिक्स जो है यहाँ पे कैरी ओवर में चला जाएगा। इस बात को ध्यान रखना है क्योंकि एक प्लेस पे यहाँ पे एक ही डिजिट अलाउड है। तो यहाँ पे कितना हो गया ये 70, 70, 90, 98, 198। सो 198 का सिर्फ हम 8 लिखेंगे और 19 हम यहाँ पे कैरी ओवर में ले लेंगे। ठीक है, 19 हमने कैरी ओवर में ले लिया। अब देखिए यहाँ पे कि 19 ये हो गया 20, 23, 23 और प्लस 60 कितना हो गया 83, 83 और 20 100, 100, 83 और प्लस 20 103, 111 और 211। सो कितना हो गया ये 211 हो गया। तो यहाँ पे सिर्फ हम 1 लिखेंगे और 21 को हम कैरी ओवर में ले जाएंगे। 21 को हम यहाँ पे कैरी ओवर में ले लेते हैं। तो अब यहाँ पे 1 प्लस 4 कितना हो गया 5 और यहाँ पे टू प्लस सिक्स कितना हो गया एट। तो इस तरह से आपने देखा कि ये भी हमने 44 का क्यूब भी बिल्कुल एकदम जल्दी से कर लिया और आप प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत जल्दी हो जाएगा ये, मैं तो समझा रहा हूँ इसलिए टाइम लग रहा है। तो इस तरह से आपने देखा 44 का क्यूब 85,184, ठीक है, 85,184 आ गया। अब हम देखते हैं इसका फोर्थ वाला टाइप। सो टाइप 4 में क्या है, बाकी के सारे नंबर्स आते हैं, लेकिन इसको एक बात और भी बता दूं कि ये टाइप 4 एक ऐसा आ, मतलब तरीका है, ऐसा मेथड है कि जिसके द्वारा आप 11 से लेकर 99 तक का कोई भी two digit number का क्यूब निकाल सकते हैं, इसी मेथड से निकाल सकते हैं। वो तो तीन मेथड मैंने इसलिए बताया कि उससे थोड़ा टाइम बच रहा था, लेकिन ये वाला मेथड आपका उन तीनों पे भी लागू होगा। ठीक है, तो ये बात आपको मैं नोट करा रहा हूँ इसीलिए कि इसमें number with no repeated digits और ये उन पे भी लागू होगा, टाइप 1, टाइप 2 और टाइप 3 पे। तो तीनों की आप जो हमने अभी बताए हैं एग्जाम्पल, उनको आप इस तरीके से भी उनकी प्रैक्टिस करिएगा। तो देखिए इसमें एक एग्जाम्पल ले लेते हैं अपन। एग्जाम्पल के तौर पे हम ले रहे हैं 32 का क्यूब। 32 का क्यूब, तो यहाँ पे भी वही करना है अपने को। सबसे पहले क्या करेंगे हम कि यहाँ पे चार प्लेसेस बना लेंगे। चार प्लेसेस बनाने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो फर्स्ट नंबर है यानी 3, तो 3 का हम यहाँ पे क्यूब करेंगे। तो 3 का क्यूब कितना होता है 27, तो यहाँ पे हमने लिख दिया 27। ठीक है, उसके बाद हम लास्ट वाले प्लेस पे क्या करेंगे, 2 का क्यूब लिख देंगे, तो 2 का क्यूब यहाँ पे आ जाएगा 8। ठीक है, अब हमें क्या करना है, सेकंड और थर्ड प्लेस पे किस तरह से करना है उसको ध्यान से समझिएगा। सेकंड वाले पे क्या करेंगे हम, ये 3 का तो स्क्वायर करेंगे, इसका करेंगे स्क्वायर और उसमें 2 को मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब 3 का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय 2। तो 3 का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय 2 मतलब 3 3 the 9, 9 to the 18, तो यहाँ पे क्या होगा 18 हमारा आ जाएगा। ठीक है, अब हमें थर्ड प्लेस पे क्या करना है, जस्ट इसका उल्टा करना है। मतलब हमने पहले क्या किया था, 3 का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय 2 किया था। अब हम क्या करेंगे कि 2 का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय 3, तो 2 का स्क्वायर कितना होगा, 2 टू द 4 और 4 3 द 12, तो यहाँ पे 12 लिख देंगे। ठीक है, ये ये आपको प्रैक्टिस करोगे तो बहुत जल्दी हो जाएगा। अब उसके बाद में क्या करना है, फर्स्ट और लास्ट प्लेस को हमें छोड़ देना है, बाकी के 2 प्लेसेस पे हमें क्या करना है, इसका डबल कर देना है। तो 18 का डबल कितना हो जाएगा 36 और 12 का डबल हो गया 24। अब इसको ऐड कर दीजिए, तो इस तरह से इसको ऐड करेंगे तो यहाँ पे 8 का 8 आ गया, ठीक है। और 24 और 12 कितना हो गया 36, 36 का 6 यहाँ लिखेंगे, 3 यहाँ पे कैरी ओवर में ले जाएंगे। अब ये कितना हो गया देखिए 21, 21 और 27, 27, 57, तो 57 यहाँ पे 57 का 7 यहाँ लिखेंगे क्योंकि इसमें एक ही digit अलाउड है और बाकी यहाँ पे ले जाएंगे। अब जो 25, 27 प्लस 5 कितना हो गया 32, तो ये हमारा आंसर आ गया। 32 का क्यूब कितना आ गया 32,768 आ गया। तो इस तरह से ये मेथड आप अच्छे से समझ लें। एक बार फिर से बता देता हूँ इस मेथड को। तो देखिए यहाँ पे क्या करेंगे हम, सबसे पहला काम क्या करना है हमें 3 का क्यूब करना है। तो 3 का क्यूब हम यहाँ पे लिख देंगे, 3 का क्यूब कर दिया, 27 हमने यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद में हमें क्या करना है, 2 का क्यूब करना है और 2 का क्यूब 8 होता है, हमने यहाँ लिख दिया। उसके बाद हमें क्या करना है, सेकंड प्लेस पे 3 का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय 2, मतलब 3 का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय 2 कितना आया 18, तो हमने 18 को यहाँ लिख दिया। उसके बाद में क्या करना है हमें, हमें फिर करना है 2 का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय 3, तो 2 का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय 3, चाहे तो ऐसे लिख लें या 3 इंटू टू का स्क्वायर, ठीक है। तो 3 इंटू टू का स्क्वायर लिख के तो ये कितना आएगा 12 आएगा। तो इस तरह से हमने 12 लिख लिया। अब हमें क्या करना है, बीच वाले नंबर्स का डबल करना है, इनको ऐड कर देना है, तो आपका आंसर इस तरह से आ जाएगा। चलिए एक और इसका प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो 54 का क्यूब अब करते हैं इसी मेथड से। तो इसमें हम सबसे पहले चार जगह बना लेते हैं। चार जगह बनाने के बाद हम 5 का क्यूब करेंगे। सो 5 का क्यूब जैसा कि आपको पता होगा, 5 का क्यूब कितना होता है 125। सो 125 हमने यहाँ लिख दिया। अब 4 का क्यूब लिखना है तो 4 का क्यूब कितना होता है 64, तो हम 64 यहाँ लिख देते हैं। अब हमें क्या करना है, सेकंड प्लेस पे क्या करना है, 5 का स्क्वायर करना है। तो 5 का स्क्वायर कितना हुआ 25 और मल्टीप्लाई इसको 4 से करना है, तो 25 फोर the 100, तो 100 हम यहाँ पे लिख देंगे। 100 हमने यहाँ लिख दिया। अब इसके बाद में क्या करना है हमें, अब हमें इसका उलट करना है, मतलब 4 का तो स्क्वायर करना है, तो 4 फोर the 16 और 16 को 5 से मल्टीप्लाई करना है, तो 16 फाइव the कितना होता है 80, तो यहाँ पे हम 80 यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है, इसमें फर्स्ट और लास्ट कॉलम को छोड़ देना है और इसमें जो बाकी के जो दो कॉलम बचे सेकंड एंड लास्ट, इनका डबल कर देना है। तो 100 का डबल कितना हुआ 200, तो यहाँ पे लिख देंगे हम 200। 80 का डबल हुआ 180, 160, सॉरी 160, 80 का डबल कितना हुआ 160, तो यहाँ पे लिख देंगे 160। उसके बाद में इसको ऐड करेंगे, तो ऐड करेंगे तो देखिए 64 का 4 तो यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। अब 6 यहाँ पे कैरी ओवर में आया तो 6 यहाँ कैरी ओवर में ले लिया। अब देखिए 160 प्लस 80 हुआ 240 और 240 प्लस 6 कितना हो गया 246। तो 246 का 6 हम यहाँ लिखेंगे और 24 हम कैरी ओवर में ले लेंगे। अब ये 200, 300, 324, सो 324 का सिर्फ 4 यहाँ पे लिखेंगे और 32 यहाँ पे कैरी ओवर में ले लेंगे। तो इस तरह से 32 यहाँ कैरी ओवर में ले लिया, तो यहाँ पे 5 प्लस 2 कितना हो गया 7, उसके बाद में थ्री प्लस टू कितना हो गया फाइव, तो यहाँ पे लिख देंगे और वन का वन आ गया। तो इस तरह से आपने देखा कि ये आ गया one lakh fifty seven thousand four hundred sixty four. तो आप अगर प्रैक्टिस करेंगे ना तो आप यकीन मानिए इसमें आपको दस बीस सेकंड, ज़्यादा से ज़्यादा तीस सेकंड लगेंगे। प्रैक्टिस जैसी होगी टाइम उतना ही कम लगेगा, तो इसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा। सो इसको जो है एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, जैसा कि मैंने पहले भी किया था इसको, तो फिर से कर देता हूँ इसको एक बार रिपीट। देखिए सबसे पहला काम हमारा क्या है कि फर्स्ट प्लेस पे हमें ये इसका फाइव का क्यूब करना है। फाइव का क्यूब हमारा 125 आ गया। फिर हमें इस पे लास्ट प्लेस पे यानी फोर का क्यूब करना है, ये फोर का क्यूब यहाँ पे 64, और उसके बाद में हमें क्या करना है, फाइव का square multiplied by four. So five का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय फोर, उसके बाद में हमें क्या करना है, फाइव इंटू फोर का स्क्वायर, तो फाइव इंटू फोर का स्क्वायर। तो इस तरह से ये कैलकुलेशन किया, वन ट्वेंटी फाइव यहाँ आ गया, सिक्सटी फोर यहाँ आ गया, इसका कैलकुलेशन एट्टी यहाँ आ जाएगा, ये हंड्रेड आ जाएगा। अब हमें फर्स्ट और लास्ट वाला छोड़ देना है। हंड्रेड का डबल किया टू हंड्रेड, एट्टी का डबल किया वन सिक्सटी। अब इनको ऐड कर दीजिए और इसमें एक प्लेस पे एक ही डिजिट बाकी कैरी ओवर लेते जाएं, ठीक है। और लास्ट में इस तरह से हमारा आंसर आ जाता है। तो ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और मुझे आशा ही नहीं बल्कि पूरा भरोसा है कि ये क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी। So please like, subscribe and share. Thank you, thank you very much.